Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग करने वाली हूँ आप सभी लोगों के लिए, जानेंगे क्या आप दोनों का फ्यूचर एक साथ है। Do you have future together? क्या आप दोनों एक हो पाएंगे फ्यूचर में, एक साथ अपनी लाइफ स्पेंड करेंगे? ठीक है, तो ये है टॉपिक और जानते हैं इसका आंसर क्या आने वाला है रीडिंग के थ्रू। स्टार्ट करते हैं बिना देर करें और देखते हैं क्या आप दोनों का फ्यूचर एक साथ है। आपकी करंट सिचुएशन जो भी एनर्जी है अभी, इसी के बिहाफ पर मैं प्रिडिक्शन लूँगी कि क्या इस करंट एनर्जी के साथ आपका फ्यूचर पॉसिबल है एक साथ। ठीक है, तो जो भी रीडिंग में आएगा मैं आपको बताऊंगी। स्टार्ट करते हैं बिना देर करें और देखते हैं क्या आता है। जनरल है रीडिंग तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. Reading timeless है, जब भी यहाँ तक आप पहुंचे आप देख सकते हैं। एक कार्ड आ गया हमारे पास, नाइट ऑफ पेंटिकल्स। आपका जो कनेक्शन है ना, ये मुझे होल्ड पर दिख रहा है अभी फिलहाल, तो कोई भी एक्शन अभी लिया नहीं जा रहा है इस कनेक्शन में। पहले हम करंट एनर्जी पता कर रहे हैं, ठीक है, क्या है आपकी करंट एनर्जी, क्योंकि आपका कनेक्शन अभी होल्ड पर दिख रहा है, प्रोसेस में है डिले। यहाँ पर ना मेल एनर्जी ज़्यादा आई है, यहाँ पे मुझे जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस बहुत स्ट्रांग दिख रहा है। इसके बाद एरीज, लियो, सैजिटेरियस दिख रहा है। यहाँ पे टॉरस बहुत स्ट्रांग है, इसके बाद पाइसेस और एरीज, ये तीन ज़ोडिएक साइन तो बहुत ही स्ट्रांग है, लेकिन Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo and Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn भी है यहाँ पर, और, अ, स्कॉर्पियो और कैंसर भी दिख रहा है। बट जो स्ट्रॉन्ग एलिमेंट है ना वो है यहाँ पे एयर और फायर। ओके, ओह, क्या है आपकी करंट एनर्जी राइट नाउ? इस कनेक्शन में क्या हो रहा है अभी? होल्ड पर है आपका कनेक्शन, जैसे कि मैंने बता ही दिया है। और हैंगमैन का भी कार्ड आ गया, ये भी बता रहा है कि आपका कनेक्शन अभी, अ, होल्ड पर है। ठीक है, सरेंडर कर दिया गया है या फिर सरेंडरबिटी की वाइब है यहाँ पर, नसीब पर छोड़ दी गई है बातें, जो होगा होगा, इस तरीके का कुछ एटीट्यूड है आपके पार्टनर का, और हो सकता है आपका भी यही एटीट्यूड है अभी। इस कनेक्शन में अभी काफ़ी चीज़ें ना बिगड़ी हुई हैं। ट्रिपल फाइव एंजल नंबर यहाँ पर प्रेजेंट हुआ है। ठीक है, फाइव नंबर बताता है, देखो फाइव नंबर हमेशा ही नेगेटिव नंबर नहीं होता है।
फाइव नंबर ये भी होता है कि आपको चेंजेस लाने की ज़रूरत है। जब जब फाइव नंबर दिखे इट मीन्स आपको पॉजिटिव रह, रहना है और पॉजिटिव रहकर आगे बढ़ने के बारे में, कुछ चेंजेस लेकर आने के बारे में सोचना है, ठीक है। क्योंकि ये चीज़ें हमेशा होल्ड पर ना रहे, इसके लिए आपको एफर्ट्स करने हैं। यूनिवर्स आपको यही बताते हैं इस नंबर के थ्रू। तो अगर आपको बार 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 फाइव नंबर शो हो रहा है, it means you need to bring some changes in your connection. अब आप चेंजेस कैसे लेकर आएंगे? आप पॉजिटिव थिंकिंग के साथ एफर्मेशंस बोलिए, ठीक है, अपना इनर वर्क कॉन्टीन्यूसली करते रहिए, ऐसे ही आप चेंजेस ऑटोमेटिकली आपके कनेक्शन में भी आ जाएंगे। इस टाइम ऐसा लग रहा है कि थर्ड पार्टी सिचुएशन आई हुई है आपके कनेक्शन में, लेकिन ये थर्ड पार्टी ज़रूरी नहीं है कि, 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 कि कोई और पर्सन ही है, क्योंकि यहाँ पे इतनी सारी मेल एनर्जी आई है। ये मुझे बता रही है कि हो सकता है कि, कि आ, कोई ऐसा पर्सन है जो मेल है, ठीक है, मतलब डिवाइन मैस्कुलिन, मतलब मैस्कुलिन एनर्जी यहाँ पर ज़्यादा है, डिवाइन है या नहीं है वो तो अलग बात है, लेकिन मैस्कुलिन एनर्जी है, यानी कि कोई दूसरा पर्सन ना आपके पर्सन को ट्रिगर दे रहा है या फिर हेडेक दे रहा है, कुछ इस तरह का, का कुछ माहौल है। तो आपके पर्सन की लाइफ में अभी काफ़ी ज़्यादा ना इक्वेशंस बिगड़ गई हैं, ठीक है, ऐसा मैं देख पा रही हूँ। तो अभी करंट सिचुएशन कुछ ऐसी है कि हालात ठीक दिख नहीं रहे हैं। थर्ड पार्टी काफ़ी ज़्यादा, थर्ड पार्टी का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा पड़ रहा है इस पर्सन आपके पार्टनर के ऊपर, और डिस्टर्ब हो रहे हैं काफ़ी। इसीलिए हो सकता है इन सब चीज़ों को देखते हुए आपके पार्टनर ने चीज़ें सरेंडर कर दी है, क्योंकि उनकी खुद की लाइफ में अभी मुझे पीस दिख नहीं रहा है। तो ये है करंट एनर्जी आपके कनेक्शन की। आप दोनों के बीच में भी कुछ ठीक तालमेल हो नहीं रहा है, किसी ना किसी बात को लेके डिस्टर्ब हो या हर्ट हो, ऐसा दिख रहा है आप दोनों ही एक दूसरे से। ऊपर से दूसरे लोग भी आपके पार्टनर को काफ़ी हर्ट कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन दी हेरोफेंट कार्ड बहुत पॉजिटिव कार्ड आया है यहाँ पर, कि ये कार्ड बता रहा है कि एक उम्मीद है कि आगे चलकर चीज़ें ठीक हो सकती हैं। ये कार्ड बता रहा है कि आगे चलकर मैरिज हो सकती है, लेकिन ये हो सकती वाला केस है, होगी ये नहीं पता चल पा रहा है यहाँ पर, क्योंकि सिनेरियो जो है वो ठीक नहीं दिख रहा है। लेकिन एक उम्मीद, एक आशा की किरण ऐसा आप दोनों के मन में है कि यस, होने को तो बिल्कुल होगी शादी। इस तरीके से आप लोगों की थिंकिंग, आप दो, दोनों की थिंकिंग है ये। हालांकि अभी का जो सिनेरियो है वो ठीक नहीं है बिल्कुल भी, लेकिन फिर भी आप दोनों को उम्मीद है। ये उम्मीद इसलिए भी हो सकती है क्योंकि आपका पास्ट लाइफ कनेक्शन है इस पार्टनर के साथ। पास्ट लाइफ कनेक्शन है, यानी कि आप सोलमेट्स हो सकते हैं। मेक द एफर्ट। और आप दोनों ना इस कनेक्शन पर गिव अप नहीं कर सकते, इस कनेक्शन को गिव अप करोगे ही नहीं, एफर्ट्स लगाते रहोगे। Great love is worth taking the step you are guided to take. जो भी स्टेप आपको यूनिवर्स बोलेंगे कि आपको ये स्टेप लेना है, आप बिल्कुल रेडी हो स्टेप लेने के लिए, आप एफर्ट्स लगाने के लिए रेडी हो।
ठीक है, कीप एन ओपन माइंड। देखो यहाँ पे क्लियर सोलमेट वर्ड आ गया। Your soulmate may differ from your usual type and expectations. आपके पार्टनर आपसे थोड़े से डिफरेंट है, उनका टाइप थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है, लेकिन आपके सोलमेट तो हैं ये। एंगेजमेंट, यस गाइज, अभी दोनों ही कार्ड ना, आपकी ये जो उम्मीद है ना, ये रियलिटी में कन्वर्ट होगी। एंगेजमेंट का कार्ड आ गया। Your love life is ascending to a higher level of commitment. Even scenario अभी प्रेजेंट में बहुत ख़राब है, ठीक है, चीज़ें बहुत बिखरी हुई हैं, उलझी हुई हैं, लेकिन आपकी जो आशा की किरण है ना, ये जो होप है, ये पूरी होगी, यानी कि आप दोनों का फ्यूचर एक साथ है। Calling in your soulmate, because continuously आप एफर्ट्स लगा रहे हो और आप अपने सोलमेट को बुला रहे हो अपनी लाइफ में, अपने यूनियन के लिए, और आपका एंगेजमेंट होगा बिकॉज ये आपका ट्रू लव है। This is the romance of a lifetime. Calling in your soulmate, past life connection, engagement, true love, ये सारे कार्ड बता रहे हैं कि यस, आपका फ्यूचर साथ है, आप दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हैं। एक और कार्ड आया, give your relationship a chance. इस कनेक्शन में आप एक दूसरे को चांस दोगे फ्यूचर में। क्लियर है यहाँ पर बिल्कुल। आप दोनों का चाहे अभी कंडीशन कैसी भी है, बुरी है, बहुत बुरी है, वर्स्ट है, डजेंट मैटर, आपका फ्यूचर साथ है। घबराओ मत अगर आपको लगता है यही है वो सोलमेट, यही है वो वन एंड ओनली पर्सन, तो आपका फ्यूचर है साथ, ठीक है, आपका साथ में है फ्यूचर, आप एक साथ अपनी ज़िंदगी जियोगे। पेशेंस रख लो थोड़ा सा, जल्दी यूनियन हो जाएगा आपका। आप दोनों अपनी लाइफ सेलिब्रेट करेंगे एक साथ, ठीक है, घबराइए मत। नंबर फाइव दिख रहा है, अच्छे से मैनिफेस्ट करो, पूरे यकीन के साथ मैनिफेस्ट करो कि यस यही होगा। थोड़ा सा डिले है बस, थोड़ा सा डिले, ठीक है, थोड़ा सा सेक्रीफाइस कर लो अभी के लिए, जल्दी ही सेलिब्रेट करोगे एक दूसरे के साथ। दोनों के अंदर जो आग है ना एक दूसरे के लिए, वो बहुत स्ट्रांग है, बहुत पैशनेट हो आप एक दूसरे के लिए, नहीं छोड़ सकते एक दूसरे को, चाहे से कुछ भी हो जाए। देखा, पेशेंस रखो, थोड़ा पेशेंस रखो, डिवाइन की प्लानिंग पे ट्रस्ट करो, पेशेंस रखो, जल्दी सब कुछ अच्छा हो जाएगा।
सही डायरेक्शन में आगे बढ़ने का सोचो, ठीक है। ऐसा लग रहा है जैसे डिवाइन आपको डायरेक्शन दे रहे हैं। आप देख रहे हैं ये पर्सन अपनी बोट में है और एक ये जो बर्ड है इसके आगे, ये इसको सन के डायरेक्शन में आगे बढ़ने में मदद कर रही है। ये जो आगे पंछी है ना, ये जो बर्ड है, ये इसको बता रहा है कि आपको इस, इस डायरेक्ट, इस डायरेक्शन में आगे बढ़ना है। इट मीन्स यूनिवर्स आपको कुछ ना कुछ तो साइन दे रहे हैं, कुछ ना कुछ तो बता रहे हैं कि आप ऐसे करो, इस तरह से आगे बढ़ो। आपको यूनिवर्स की तरफ से काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन मिल रही है। ट्रस्ट करो इस इंफॉर्मेशन पर। जो चीज़ें आपको लगती है ये होने वाली है, तो आप इन, इन चीज़ों पे ट्रस्ट करना शुरू कर दो, क्योंकि ये जो आपको लग रहा है ना, ये और कोई नहीं बता रहा, ये आपको यूनिवर्स खुद बता रहे हैं। क्योंकि वो हमसे बात करेंगे कैसे, हमारी इंट्यूशन के थ्रू ही तो ना। तो जो आपका मन कह रहा है उस पर यकीन करना शुरू कर दो, ठीक है। और पॉजिटिव डायरेक्शन में ही आप आगे बढ़ रहे हो। आप बहुत पॉजिटिव हो, बहुत ऑप्टिमिस्टिक हो, और ये बर्ड ना खुद यूनिवर्स है यहाँ पर, ठीक है। आपको, आपको डायरेक्शंस प्रोवाइड करा रहे हैं, क्या करना है, कब करना है और कैसे करना है। You are guided by universe. थोड़ा सा पेशेंस रखो। You are on the path right now, ठीक है। अपने पाथ पर ही हो, पाथ को ही अभी ऐसा लग रहा है जैसे प्रोसेस में हो, बट आपका यूनियन पॉसिबल है। इवन इस सिचुएशन में, इस करंट सिचुएशन के बिहाफ पर भी यूनिवर्स ने हमें बहुत पॉजिटिव कार्ड्स दिए हैं और बताया है कि यूनियन पॉसिबल है, यानी कि फ्यूचर एक साथ है आपका, ठीक है। आपका पास्ट लाइफ कनेक्शन है, नो डाउट। ये सिक्स ऑफ कप्स है ना, ये पास्ट लाइफ कनेक्शन ही बता रहा है। और कार्ड भी आ गए हमारे पास। स्पिरिचुअल लव है, ये होप है। देखो आप दोनों को ना होप है, तो होप रखो, पूरी पूरी होप रखो, क्योंकि ये होप रखना बिल्कुल सही है। बैक टू बैक सारे ही मेजर आर्काना से कार्ड हैं, बैक टू बैक, वाओ, यहाँ तक। Hope, throat chakra, crown chakra, harmony, disruption, power and love begins and universe. Wow, चीज़ें ठीक हो जाएगी, डोंट वरी, सब कुछ अच्छा हो जाएगा। आपका स्पिरिचुअल लव है, ये यूनियन होगा, ठीक है। यहाँ पर क्लियर हमें इंगेजमेंट का कार्ड भी मिला, ट्रू लव का कार्ड मिला, ठीक है। पास्ट लाइफ कनेक्शन दिखा यहाँ पर। तो थोड़ा सा आपको बस वेट रख करना पड़ेगा, और जिस तरह से आप कर रहे हो ना एफर्मेशंस वगैरह, वो सब वैसे ही बोलो, बट पॉजिटिविटी के साथ सब अच्छा होगा। आपका फ्यूचर साथ में है, क्लियर दिख रही हैं ये चीज़ें, आपका फ्यूचर है साथ में, ठीक है। मैं एक बार आपके लिए यहाँ से भी कार्ड लेना चाहूँगी, डिवाइन क्या बताएँगे आपको।
Do your karma, divine कह रहे हैं do your karma, be good, do good and never lose faith, be prepared. Prepare ही कर रहे हैं आपको, अगर वेट के लिए बोल रहे हैं इट मीन्स आपकी प्रिपरेशन करवा रहे हैं, आपको प्रिपेयर कर रहे हैं फ्यूचर के लिए। So do your karma, be good, do good and never lose faith. इस कनेक्शन पर फेथ बना के रखो, सब कुछ अच्छा होएगा। And time to relax, relax mind से काम करो, रिलैक्स माइंड से एक्शन लो, कोई हरी नहीं है, कोई जल्दबाजी नहीं है। ये आपके पार्टनर हैं, आप इनके हैं, आप दोनों की शादी होगी। पता है क्या, अ, हमारा जन्म कब होना है, हमारी शादी किससे होनी है और कब हमें मरना है, ये तीन चीज़ें ना हम लिखवा कर आते हैं। तो आपकी जोड़ी ऊपर से बनी हुई है। और अगर आपको बहुत ज़्यादा ऐसी फीलिंग आती है ना कि हाँ यही है वो पार्टनर, आपका दिल कह रहा है चिल्ला चिल्ला के, चीख चीख करके, हाँ यही है वो पार्टनर, इसी से होना है, इसी के साथ फ्यूचर है, इसी के साथ शादी होनी है, ठीक है, चाहे हो ना हो, लेकिन कनेक्शन आपका इतना स्ट्रांग हो चुकी है, बॉन्डिंग आप नहीं भूल सकते, वो इंसान आपको नहीं भूल सकता, तो यूनियन क्यों नहीं होगा। पॉजिटिव रहो, फेथ रखो, ठीक है। आपका दिल आपको गवाही दे रहा है कि हाँ यही है वो पर्सन, ठीक है, इट मीन्स येस। इसी के साथ आप अपनी जोड़ी लिखवा कर आए हैं, इसी के साथ आपका यूनियन होना है। तो रिलैक्स रहो, वो, वो पर्सन नहीं भागेंगे, आप कहीं नहीं जाओगे। और जो आपका नहीं है ना वो आपसे दूर चला भी जाएगा और आप मूव ऑन भी कर लोगे बहुत आराम से, क्योंकि जो रियल पार्टनर है फिर वो आपकी लाइफ में आएँगे। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें पहले कार्मिक से मिलते हैं, फिर हमारे रियल पार्टनर हमारी लाइफ में आते हैं, ऐसा होता है। तो जितने भी यहाँ कार्मिक में फंसे हुए हैं, आप यकीन मानना क्या होगा आपके साथ, मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि हर किसी के साथ ये रीडिंग मैच नहीं करेगी। जो स्पिरिचुअल कनेक्शन में ये उन्हीं के लिए मैसेजेस हैं। तो जिनको जो कंफ्यूज्ड है ना कि ये कार्मिक है या फिर मेरा रियल लव है, तो मैं आपको बताती हूँ क्या आपको लग रहा होगा अभी, ये जिन जो भी कार्मिक कनेक्शन में फंसे हुए हैं। आप मैनिफेस्ट करोगे, सपोज that आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन कर रहे हैं, आपने कोई म्यूज़िक चलाया, अब आप विजुअलाइज, वि-, अ, विजुअलाइजेशन करना शुरू कर दिया, इमेजिन कर रहे हैं अपने पार्टनर के साथ अच्छी अच्छी, अ, चीज़ें सोच रहे हैं, ठीक है, सन, आप सनसेट देख रहे हैं अपने पार्टनर के साथ, मतलब बहुत अच्छा अच्छा सोच रहे हैं, कार्मिक कनेक्शन का बता रही हूँ। लेकिन आपका ना उस मैनिफेस्टेशन में मन नहीं लगेगा, वो मैनिफेस्टेशन बीच में ही टूटेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपके रियल पार्टनर की वाइब कहीं ना कहीं उसको तोड़ेगी, उस मैनिफेस्टेशन को, और आपको लगेगा, आपको ना नींद आएगी उस मैनिफेस्टेशन में। अगर आप law of, law of attraction कर रहे हैं, आपको नींद आएगी, आपको ना हेडेक सा फील होगा, और आपकी सोल आपको बोलेगी मत करिए मैनिफेस्टेशन, आपकी सोल आपको बोलेगी आप, आपका माइंड तो बोलेगा नहीं नहीं करना है करना है, लेकिन आपकी सोल आपको अंदर से बोलेगी नहीं मत करो इसको, मत करो, आप बहुत अच्छा डिज़र्व करते हो, कुछ इस तरह की वाइब आएगी। और आपके मैनिफेस्टेशन के बीच में इतनी रुकावटें आएंगी, इतनी रुकावटें आएंगी कि वो अच्छे से चलेगा ही नहीं। कभी कुछ आपको एकदम से गलत सा दिख जाएगा, कभी कुछ ब्लैक सी लाइट दिखेगी, ठीक है, मतलब इस तरीके से आपको कुछ ना कुछ आपका मैनिफेस्टेशन ख़राब हो जाएगा। आप मैनिफेस्टेशन कर ही नहीं पाएंगे, कोई भी टेक्निक आप अच्छे से फॉलो कर ही नहीं पाएंगे। तो समझ जाना अगर ऐसा हो रहा है तो आप कार्मिक कनेक्शन में हैं और आपको मूव ऑन करने की ज़रूरत है। और आप पता है बहुत आराम से मूव ऑन कर भी जाओगे, हार्डली तीन से चार महीने, इससे ज़्यादा नहीं, और आप मूव ऑन कर जाओगे बहुत आराम से, आगे बढ़ जाओगे अपनी लाइफ में। ओके, तो I hope कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल रहेगी और ये रीडिंग आपको अच्छी लगी होगी। तो अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।